सोलन में भाशपा अल्प संक्यक मोर्चा के रास्टी अध्यक्ष अब्दुल रसीद अंसारी की अध्यक्षता में प्रेसवारता का आयजन किया गया इस मौके पर बगाट बेंक के चेर्मेन पबन गुपता विशेश रूप से उपसित रहे उन्होंने प्रेसवारता के दुर बुराईयों को व्यवस्तित करना आरम कर दिया है जिसके बज़े से आज भारत का नाम अंतरास्ट्य पटल पर बड़े अध्यक्ष अध्यक्ष अब्दुल रसीद अंसारी की अध्यक्षता में प्रेसवारता का आयजन किया गया इस मौके पर बगाट बेंक के चेर्मेन प उनके शाशनकाल में अर्थ व्यवस्ता का बुरा हाल था महंगाई अपने चरम पर थी बेरोजगारी अपने शीर्च पर थी लेकिन अध्यक्ष अब्दुल रसीद अंसारी में इस मौके पर कहा कि बेस्तिर मोर के पच्छाद में हो रहे है उपचुनाप में रीना कश्यप के लिए समर्थन जुटाने के लिए आये हैं उन्होंने कहा कि पच्छाद में कॉंग्रिस ने काफी वर्षन तक राज किया लेकिन विकास के नाम पर ये बिधान सबह क्षित्र जीरो रहा लेकिन जब से भाजपा के बिधायक यहां से जीते हैं उन्होंने य परदान मंत्री नरेंदर मोदी के हाथ एक और फिर से मजबूत करें यहां की जंता को ये बताना चाहते हैं बलके याद दिलाना चाहते हैं कि ये छेतर बरसों पिछला रहा है और इसके विकास का जो कुछ भी काम हुआ है वो भारतिय जंता पार्टी की सरकारों के और उसके विधायकों के हातों हुआ है और आज इस विकास को की गती को और तेज करना है इसलिए भारते जंता पार्टी की कैंडिडेट को भारी मतों से कामियाब करना है ताके परदेश की भारते जंता पार्टी की सरकार और मजबूत हो और इस छेतर का और ज्यादा पहले से ज्यादा बेतर विकास हो आपको याद होगा कि पिछले मौकों पर भारती जन्ता पार्टी के जो विधायक रहे थे उन से पहले जो लोग रहे थे उन लोगों ने अपनी सक्ता तो मजबूत करी होगी मग़र छेतरवासियों के विकास की तरफ दिहान नहीं दिया था उनकी सुविधाओं की तरफ दिहान नहीं दिया था आज यहां पुरा देश आगे बहु रहा है तरक्की कर रहा है तो हिमाचल के लोग खासतों से इस रीजन के लोग क्यों भी शुरे रहें वो भी आगे बहें यहां ज्यादा से ज्यादा विकास हो ताकि ज्यादा से ज्यादा कारुबार भी हो ज्यादा से ज्यादा यहां पर टूरिस्ट दी आए लोगों को उसका लाब मिले